नमस्कार, स्वागत है आपका Capital Tv में। पश्चिम बंगाल में बीजेपी भले हार गई हो, लेकिन बीजेपी की एक महिला उम्मीदवार की जीत की चर्चा हर तरफ है। बीजेपी के टिकट पर सालतोरा सीट से चुनाव लड़ने वाली Chandna Bauri ने टीएमसी उम्मीदवार को हरा दिया है। उनकी जीत से ज्यादा चर्चा उनकी सादगी और आर्थिक स्थिति की है।
कहते हैं चुनाव लड़ना और जीतना धनबल वाले और रसूखदार लोगों का काम है, लेकिन बंगाल में कुछ ऐसा हुआ कि ये धारणा बिल्कुल बदल गई। बीजेपी ने एक दिहाड़ी मजदूर को बंगाल विधानसभा चुनाव में टिकट दिया। एक और यहां बंगाल में बीजेपी के बड़े बड़े शूरमा चुनाव हार गए। वहीं बीजेपी से चुनाव लड़ रही दिहाड़ी मजदूर Chandna Bauri चुनाव जीतने में कामयाब रही। पूरे बंगाल में ममता बनर्जी की लहर चली, बावजूद इसके भी बीजेपी उम्मीदवार Chandna Bauri टीएमसी उम्मीदवार को चुनाव हराने में कामयाब रही। Chandna Bauri की इस ऐतिहासिक जीत की चारों तरफ चर्चा हो रही है। Chandna Bauri खुद एक मजदूर हैं, साथ ही उनके पति भी दिहाड़ी मजदूर का काम करते हैं। एक दिहाड़ी मजदूर की पत्नी तीस वर्षीय Chandna Bauri के विधानसभा पहुंचने की कहानी से हर कोई हैरान है। एक झोपड़ी में रहकर गुजर करने वाली चंदना की कहानी सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रही है। Chandna Bauri की जीत को कोई लोकतंत्र की पहचान बता रहा है तो कोई इसे बीजेपी की आम लोगों तक पहुंच के तौर पर परिभाषित कर रहा है। Chandna Bauri की ओर से चुनाव के लिए सौंपे गए एफिडेविट के मुताबिक उनके पास कुल इकतीस हजार नौ सौ पिचासी रुपए की संपत्ति है, जबकि उनके पति के पास तीस हजार तीन सौ ग्यारह रुपए की दौलत है। इसके अलावा उनके पास तीन गाय और तीन बकरियां हैं। तीन बच्चों की मां Chandna Bauri के पति घर बनाने वाले एक मजदूर के तौर पर काम करते हैं, तो वहीं चंदना मजदूरी के दौरान अपने पति का भी हाथ बटाती हैं। चंदना ने बारहवीं तक पढ़ाई की है, जबकि उनके पति सिर्फ आठवीं पास हैं। पति पत्नी दोनों का मनरेगा कार्ड भी है। पिछले साल उन्हें प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत साठ हजार की पहली किश्त भी मिली थी। इससे पहले उन्होंने घर पक्का बनवाया था। चंदना के घर में शौचालय नहीं है। पार्टी के प्रति वह इतनी ज्यादा समर्पित हैं कि प्रचार के लिए रोजाना कमल के प्रिंट वाली भगवा रंग की साड़ी पहनकर निकलती थी। बंगाल विधानसभा चुनाव में चंदना ने जमकर मेहनत की। चंदना अपने क्षेत्र में लोगों के बीच गई और बीजेपी की खूबियां गिनाते हुए टीएमसी पर हमला बोला। चंदना गंगाजल घाट के केलाई गांव स्थित अपने घर से रोजाना सुबह आठ बजे चुनाव प्रचार के लिए निकलती थी। उन्होंने लोगों से महिला संबंधी अपराधों, गरीबी, शिक्षा और पीने के पानी जैसे मुद्दों पर वोट मांगा और चुनाव में लगभग चार हजार एक सौ पैंतालीस वोटों के अंतर से टीएमसी के प्रत्याशी को चुनाव हरा दिया। Chandna Bauri की इस जीत पर बीजेपी के बड़े बड़े नेताओं ने उन्हें बधाई दी। वहीं Chandna Bauri अपनी जीत के बाद सोशल मीडिया पर जमकर वायरल होने लगी और लोगों के बीच चर्चा का केंद्र बन गई।
बंगाल विधानसभा चुनाव में जिस तरह से ममता बनर्जी की लहर चली, उसके बावजूद Chandna Bauri अपनी सीट पर चुनाव जीतने में कामयाब हो गईं। चुनावों में Chandna Bauri के पास ना तो गाड़ी थी ना ही पैसा था, लेकिन उसके बावजूद अपनी सादगी के दम पर वो चुनावों में लोगों का भरोसा जीतने में कामयाब हो गईं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital Tv के साथ।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।